Jyotish Ratan Kendra channel पर हमारे आप सभी प्रिय श्रोतागणों का बहुत बहुत हार्दिक स्वागत और अभिनंदन। प्रिय साथियों, मैं हूं आचार्य पंडित सर्वदानंद शर्मा। मेरी ओर से भी आप सभी को बहुत बहुत प्यार भरा नमस्कार। तो साथियों, आज भी आपके लिए लेकर के आए हैं आपका अपना मनपसंद कार्यक्रम जिसका नाम है dainik rashifal. और dainik rashifal की चर्चा तो करेंगे ही आपके साथ, उससे पहले देंगे आपको पंचांग की जानकारी और बताना चाहेंगे कि ये पंचांग और आपका dainik rashifal दिनांक 14 नवंबर सन 2023 दिन मंगलवार, विक्रम संवत 2080 का है। हिंदी का महीना चल रहा है कार्तिक मास और तिथि होगी आज प्रतिपदा और पक्ष रहेगा आज से आरंभ हो रहा है शुक्ल पक्ष। नक्षत्र होगा अनुराधा, योग रहेगा शोभन, करण होगा भव, राशि होगी वृश्चिक और चंद्रमा पूरे दिन अपनी नीच राशि वृश्चिक में करेंगे संचार। राहु काल का समय रहेगा दोपहर 2:46 से लेकर के शाम 4:07 तक और अभिजीत मुहूर्त की जो शुभ समय अवधि है वह प्रातः 11:43 से लेकर दोपहर 12:26 तक बनी रहेगी। और इसके अतिरिक्त आज के दिन साथियों भाई दूज भी है, अन्नकूट गोवर्धन पूजा भी है, नेहरू जयंती भी है जिसको बाल दिवस के रूप में भी मनाया जाता है। तो ये थी जानकारी पंचांग के विषय में। अब हम करेंगे आपके साथ चर्चा आपके dainik rashifal को लेकर के और आरंभ करेंगे मेष राशि से। और ये जो राशिफल है पूर्ण रूप से दैनिक जो आपका ग्रह गोचर की स्थिति है उस पर आधारित है dainik rashifal. तो साथियों, ग्रहों की यह स्थिति कुछ परेशानी का कारण बन सकती है आपके लिए। हालांकि आज के दिन आपको उन लोगों से स्वयं को बचाना होगा जो आपके जीवन में कुछ नकारात्मकता का संचार करना चाहते हैं और उन्हें अपने मन की शांति को प्रभावित बिल्कुल करने की इजाजत ना दें आप, जिससे आप तनावग्रस्त और विचलित हो जाएं। ऐसा ना काम करने दें किसी को। ध्यान दें कि कैसे नकारात्मक प्रभाव आपके मूड को और आपके विकल्पों को बदलते हैं और आपको अपनी आंतरिक सकारात्मकता से दूर कर देते हैं। अपने आप को एक सीमित दायरे में बंद करके ना रखें, बल्कि अपने आप को कुछ अच्छे वाइब्स के द्वारा कवर अप करने की कोशिश करें। उपाय आप करें, हरे रंग के कपड़े पहनने पर अधिक आपका जोर होना चाहिए और शुभ रंग आपके लिए रहेगा आज ग्रे और शुभ अंक आपके लिए 2। वृषभ राशि यानी कि टॉरस साइन। तो प्रिय साथियों, आज आप प्रोफेशनल मोर्चे पर स्वयं को अनुकूल स्थिति में महसूस कर सकते हैं, पा सकते हैं। और क्योंकि चंद्रमा जो कि वृश्चिक राशि में संचार कर रहे हैं, हालांकि उनकी ये नीच राशि है, तो फिर भी आपको अपने सम्मान के प्रति थोड़ा सजग रहना होगा और यह आपके जो सीनियर्स हैं उनसे भी कुछ थोड़ा जब बातचीत आपको करें तो सोच समझ करके करें, नपा तुला बात करें। जो प्रश्न पूछा जाए उसका उतना ही सीमित शब्दों में आंसर करने की कोशिश करें। अगर आप ऐसा करेंगे तो आपका दिन आराम से निकल सकता है। लोग यूं तो आपके कार्य की सराहना जरूर करेंगे और जबकि वो आपको चाहे जाने या ना जाने, लेकिन आपका कार्य देख करके आपके कार्य की सराहना जरूर करेंगे। और जो भी आपके कार्य हैं जो आपके द्वारा किए जा रहे हैं या किए जाते हैं और उनकी सराहना अगर आपको मिलती है तो वो ऐसे ही सराहना नहीं मिलती है। इसे अर्जित करने के लिए आपके इसके पीछे बहुत कड़ी मेहनत है जो आपने की है और इसे शालीनता से आपको स्वीकार भी करना है और इसे आपको अपने आगे के रास्ते पर मार्गदर्शन करने दीजिए। अपने प्रियजनों के साथ इन अच्छे समय का आनंद आप ले सकते हैं। उपाय आप करें, व्यापार नौकरी में तरक्की के लिए प्रातःकाल घर की खिड़कियां खुली रखिएगा ताकि सूर्य देव की रोशनी, धूप जो है वो घर में आ सके। शुभ रंग आपके लिए भूरा और शुभ अंक आपके लिए 8। मिथुन राशि यानी कि जेमिनी साइन, तो आपको असहमति में खींच सकती है। मतलब कहने का भाव ये है कि कहीं ना कहीं आपकी किसी बात को लेकर के किसी ना किसी के साथ असहमति बन सकती है और जिससे पूरे दिन आपका मिजाज भी थोड़ा बिगड़ सकता है। इसी कारण से विरासत के मुद्दों को लेकर आप अपने भाई बहन के साथ भी थोड़ा तीखी बहस में पड़ सकते हैं और चीजें अप्रिय होने की भी संभावना लगती है। विवाद बढ़ने की स्थिति में आपको संयम बरतना होगा। विवादों को दूर रखने का एक यही मात्र तरीका है साथियों। उपाय आप करें, चंद्रमा का जो यंत्र है, चंद्रमा का, मून का यंत्र, उसकी स्थापना आप अपने पूजा स्थल में करें घर में और फिर उसकी करें नियमित रूप से पूजा। आपकी आर्थिक स्थिति बेहतर होगी ऐसा करने से। शुभ रंग आपके लिए नीला, शुभ अंक आपके लिए 4। कर्क राशि यानी कैंसर साइन, तो आप प्रेजेंट में एक शक्तिशाली स्थिति में तो हैं, स्ट्रांग पोजीशन में हैं और महत्वपूर्ण प्रभाव भी बना करके रखे हुए हैं। बहुत अच्छा और धन्यवाद इस बात के लिए। हालांकि बढ़ी हुई शक्ति आपको काफी अच्छा एहसास करा सकती है, लेकिन इसमें अधिक जिम्मेदारियां भी शामिल हैं साथियों। जिम्मेदारियों का भी बोझा आपको उठा के चलना होगा साथ ही साथ। अपनी अहंकारी शैली बनाए रखने का ध्यान रखिएगा। अहंकार मनुष्य का सबसे बड़ा शत्रु होता है। आपने अपने लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए काफी प्रयास किया है, क्योंकि शक्ति और अहंकार के बीच की सीमा काफी कम है। इसीलिए आपको अत्यधिक सावधानी बरतने और ये सुनिश्चित करने की आवश्यकता रहेगी कि आप एक अहंकार के जाल में तो नहीं फंस रहे हैं।
उपाय आप करें, भीगे बादामों का सेवन करने एवं उसको बांटने से रोजगार एवं व्यापार में आप तरक्की करेंगे। शुभ रंग आपके लिए ग्रे और शुभ अंक आपके लिए 3। सिंह राशि यानी कि लियो साइन। साथियों, आपको निराश और परेशान आज हो सकती है, परेशान हो सकते हैं आप, निराश भी हो सकते हैं, लेकिन हम आपको इतना ही कहना चाहेंगे कि हमेशा व्यक्ति को आशावान रहना चाहिए और धैर्य भी बहुत बड़ा एक तरीके से ये व्यक्ति का उपहार है, ये एक तरीके से व्यक्ति के लिए धैर्य, पेशेंस, तो वो भी जरूर रखिए। दूसरों से बहुत अधिक उम्मीद ना रखें, अपेक्षा ना करें। बस कोशिश आपकी ये रहनी चाहिए कि थोड़ा यथार्थवादी बनने की कोशिश करें, यानी कि जो अंदर है वही बाहर दिखाई दे और बनावटीपन ना हो। आज का दिन आपके लिए अच्छा रहेगा। परेशान होकर अपना समय बर्बाद ना करें। परिस्थिति के हिसाब से प्रतिक्रिया जरूर दें। उपाय आप करें, सोने की चेन जो पेट तक स्पर्श करे वो ऐसी चेन आपको धारण कर लेनी चाहिए। स्वास्थ्य की दृष्टि से ये अच्छा उपाय रहेगा। शुभ रंग आपके लिए बैंगनी और शुभ अंक आपके लिए 6। कन्या राशि यानी कि विर्गो साइन। तो प्रिय साथियों, आज आपकी मन की शांति थोड़ा भंग हो सकती है और अपनी शांति एवं सुकून को बिल्कुल भंग होने ना दें किसी भी तरह से। निश्चित तौर पर ऐसे लोग भी मौजूद होते हैं जो आपको परेशान एवं ध्यान आपका भटकाएंगे इधर उधर या परेशान करेंगे, और जो आपके मतलब की बात ना हो या काम ना हो और जिससे आपको कोई फर्क ना पड़े, उसमें शामिल होने से तो आपको बिल्कुल ही बचना चाहिए। और इस विश्राम का समय आपको एक उपहार और दुआ के रूप में ग्रहण करना चाहिए और किसी भी परिस्थिति में इसे गंवाना नहीं चाहिए। अपने करीबी लोगों को अपने आसपास जरूर रखें। उपाय आप करें, किसी वृद्ध ब्राह्मण को भोजन कराते हैं तो आपकी आर्थिक स्थिति बेहतर होगी। शुभ रंग आपके लिए भूरा और शुभ अंक आपके लिए 4। तुला राशि यानी कि लिब्रा साइन। तो आज का दिन बहुत सही समय है आज का दिन का आपके लिए, और अपनी आस्तीन ऊपर करने का भी समय सही है ये, विशेषकर यदि आप कार्य कर रहे हैं तो उस पर बहुत कड़ी मेहनत करने का भी समय है आज का। और आप स्वप्निल मनोदशा में स्वयं को अवास्तविक बहते हुए महसूस कर सकते हैं साथियों आज के दिन। और क्योंकि चंद्रमा का जो गोचर है उसके कारण ये सब संभव लगता है। यह उस तनाव का परिणाम हो सकता है जिसका आप पिछले कुछ दिनों से सामना कर रहे हैं, जिसके कारण आपको ऐसा लग सकता है कि आप बस अब बिखर रहे हैं, टूट रहे हैं। और अपने आप को थोड़ा सा पुश करें और कार्य पर अपनी उत्पादकता में एक बड़ी वृद्धि का भी अनुभव आपको होने वाला है अगर आप इस प्रकार के एक्ट करेंगे और इस तरीके से अपना एक्शन लेंगे। खरीदारी करें या दिन में बाद में अपने मित्रों की कंपनी का आनंद भी आप लें। रात का खाना सब मिलकर के साथ खाएं। उपाय आप करें, नौकरी एवं व्यापार में तरक्की के लिए कबाड़ अपने घर में बिल्कुल दूर दूर तक किसी कोने में भी इकट्ठा ना होने देना, छत पर न घर के अंदर। और शुभ रंग आपके लिए लाल और शुभ अंक 1। आगे बात करेंगे वृश्चिक राशि के बारे में, यानी कि जिनका स्कॉर्पियो साइन है। तो साथियों, उपस्थिति के कारण यह केवल दिन के लिए एक छोटी यात्रा या यात्रा के लिए जाने के लिए बहुत ही आदर्श समय का संकेत मिल रहा है ग्रहों के द्वारा, और पूरी इस बात की संभावना बनती है कि ये कार्य से जुड़ी यात्रा आपकी होनी चाहिए। यदि आप पाते हैं कि दैनिक जीवन थोड़ा सा नियमित हो रहा है या हो चुका है, तो आपको अब आगे के विषय में सोचना चाहिए और आगे बढ़ना चाहिए। और बौद्धिक रूप से उत्तेजक समूह में शामिल हों या कुछ नई किताबें चुनें और उनसे जुड़ें। आज ही सीखने में तल्लीन हो जाएं और अपने जो विकल्प हैं उनको और अपनी रुचियों का विस्तार करना शुरू कर दें। आप आज अपने बौद्धिक क्षितिज का विस्तार करने की कोशिश कर सकते हैं, क्योंकि इस समय जो अकादमिक और बौद्धिक खोज अत्यधिक संकेतिक है, अच्छे संकेत हैं इस प्रकार के कार्यों के लिए, इस प्रकार की जो हमने बातें बताई हैं उनके लिए ग्रहों के द्वारा। उपाय आप करें, पारिवारिक जीवन को खुशहाल रखने के लिए भैरव जी के सामने आप दीपदान कर सकते हैं। शुभ रंग आपके लिए सलेटी और शुभ अंक आपके लिए 9। धनु राशि यानी कि सेजिटेरियस साइन। तो साथियों, आप आज जो योजना और लक्ष्य निर्धारित कर रहे हैं वे आसानी से तो पूरे आप नहीं कर पाएंगे, जिससे आपकी उत्पादकता प्रभावित होती है और आप परेशान हो सकते हैं। सिंह राशि में जो चंद्रमा का गोचर था पीछे, उसके साथ आप कुछ मोर्चों पर अपने आप को थोड़ा सा निराश महसूस करता हुआ पा रहे थे कुछ समय पहले, लेकिन अब जो वर्तमान में चंद्रमा का गोचर है, ऐसा होने से इन मामलों पर आपको चिंता करने की ज़्यादा आवश्यकता नहीं है, क्योंकि यह सिर्फ एक क्षणिक चरण है, ज़्यादा बहुत ही शॉर्ट पीरियड के लिए। जल्दी ये बीत जाएगा, समाप्त हो जाएगा। उपाय आप करें, भगवान विष्णु जी की मत्स्य अवतार की कथा पढ़ें, प्रेम संबंध बेहतर होंगे आपके। शुभ रंग आपके लिए सफेद और शुभ अंक आपके लिए 7। मकर राशि यानी कैप्रिकॉर्न साइन। तो आज आपके या परिवार के किसी सदस्य से संबंधित स्वास्थ्य संबंधित समस्याएं एक प्रमुख चिंता का विषय बन सकती हैं और इसके बारे में आपको ज़्यादा सोच विचार नहीं करना चाहिए, परेशान नहीं होना चाहिए। बस सभी एहतियाती जो भी उपाय है उनको करने की कोशिश करनी चाहिए।
आप ठीक हो जाएंगे। इसका कारण देखिए क्या है कि चंद्रमा का गोचर भी है, अन्यथा ये एक सकारात्मक दिन है जहां आप काम के मोर्चे पर कुछ सकारात्मक बदलाव की अपने लिए उम्मीद कर सकते हैं। और आपके कार्य को अब आपके वरिष्ठ जो पदाधिकारी हैं वो भी आपको अप्रिशिएट करेंगे आपके कार्य को, और इसी के साथ आप पूरे दिन अच्छे मूड में भी बने रहेंगे। उपाय आप करें, पक्षियों को मीठा जरूर खिलाएं, इससे नौकरी या व्यापार में उन्नति हासिल होगी। शुभ रंग आपके लिए संतरी, शुभ अंक आपके लिए 7। कुंभ राशि यानी कि एक्वेरियस साइन, बहुत जरूरी है कि आप अपने जीवन की राह पर चलें और बिना किसी बाधा के चलें। आज का दिन आपका ऐसा रह सकता है जहां आप अपनी अंतरात्मा को पहचानने की कोशिश करेंगे या करनी चाहिए। आज अपने आप को समय अगर देते हैं आप स्वयं को, तो यह आपके लिए अच्छा रहेगा। अपने आप को जानें, अपने आप को पहचानने की कोशिश करें। अंतरात्मा को पहचानना भी आपके लिए बहुत जरूरी है। उपाय आप करें, कोढ़ी एवं गोरे जो गूंगे व्यक्ति होते हैं, डीफ एंड डम, या फिर जो इस प्रकार के व्यक्ति होते हैं कि जिनको थोड़ा सा अपंग किस्म के व्यक्ति होते हैं या कोढ़ी हैं, उन ऐसे व्यक्तियों की आप अगर मदद करते हैं, ये उपाय बहुत अच्छा रहेगा आपके लिए, तो आपका स्वास्थ्य भी अच्छा बना रहेगा। शुभ रंग आपके लिए मैरून और शुभ अंक आपके लिए 5। अंत में मीन राशि यानी कि पाइसिस। आज के दिन प्रिय साथियों, आप जो हमारे मीन राशि के मित्र हैं, थोड़ा बहुत थकान महसूस कर सकते हैं, थोड़ा चिंता में भी रह सकते हैं, लेकिन सबसे अच्छी बात वो ये है जो आप अपने लिए कर सकते हैं, आराम करने की कोशिश करें, अपने आप को आराम दे सकें तो दें। घबराने की किसी भी बात को लेकर के कोई जरूरत है ही नहीं, और यह उन सभी अतिरिक्त कार्यों के कारण हो सकता है जिनसे अभी आप हाल में ही निपट रहे हैं, उनको फेस कर रहे हैं या किया है। आपके क्रोध को नियंत्रित करने और अपने क्रोध को कम करने का सुझाव हम आपको देते हैं, क्योंकि यह कभी आपकी मदद नहीं करता है। और इस दौरान यदि आप शांति और धैर्य बनाए रखते हैं तो आप बेहतर समाधान पाने में भी सक्षम होंगे। उपाय आप करें, अच्छे पारिवारिक जीवन के लिए नहाने के जल में काले तिल, काली सरसों के दाने डालकर स्नान करेंगे तो पारिवारिक जीवन बेहतर होगा। शुभ रंग आपके लिए काला, शुभ अंक आपके लिए 1। तो प्रिय साथियों, ये थी आप सभी 12 जो राशियों के जातक हैं, मेष से लेकर मीन तक, उनका dainik rashifal की चर्चा। और ये चर्चा जो थी दिनांक 14 नवंबर सन 2023 दिन मंगलवार विक्रम संवत 2080 की थी। हम ये आशा करते हैं ये चर्चा आपको पसंद आएगी और हमने आज इस राशिफल के द्वारा आपको ये भी बताने की कोशिश की है कि आज का दिन आप अपना किस प्रकार से व्यतीत कर पाएंगे। लेकिन अब समय आ गया है कि यहाँ पर आकर के हम अपनी इस कार्यक्रम का समापन करना चाहेंगे और अपनी वाणी को भी विराम देना चाहेंगे। साथ ही अपने आप सभी मित्रगणों से भी इजाजत लेना। तो साथियों, इसी के साथ आप सभी का सहृदय बहुत बहुत धन्यवाद। जय माता दी।